अभी हमारे देश में एक मूवी आई हुई है जिसका नाम है पठान और इसमें एक्टर हैं शाहरुख़_ख़ान और इनको लेकर आप देख रहे हैं कि काफ़ी विवाद भी बना हुआ है और ये मूवी भी काफ़ी विवाद में रही है। और आपने देखा होगा ट्विटर यूज करते होंगे आप लोग, तो बायकॉट का ट्रेंड भी चलता रहा है। तो आज हम लोग शाहरुख़_ख़ान के बारे में एक सामान्य चर्चा कर लेंगे, इनका किस तरह का पारिवारिक बैकग्राउंड है, शिक्षा किस तरह से हुई है और जो फिल्मी दुनिया है इसमें इनका सफ़र किस तरह से रहा है, उस पर भी हम लोग बात करेंगे। लेकिन मुझे लगता है ऐसा कि आपने देखा भी होगा इस बात को कि जिस मूवी का जितना बायकॉट होता है वो मूवी उतनी ही कमाई करती है। और इस मूवी को ही आप लोग देख लीजिए। और कभी-कभी तो मैं ये भी सोचता हूँ कि इस जो भी एक्टर्स हैं वो चाहते भी हैं कि हम सबसे ज़्यादा चर्चा में रहें, हमारी मूवी की सबसे ज़्यादा चर्चा हो। और जब चर्चा होगी तो लोगों के दिमाग में एक सवाल ज़रूर आता है कि आखिर इस मूवी में ऐसा है क्या कि इसका विरोध किया जा रहा है, इसके खिलाफ प्रदर्शन किया जा रहा है और लोग जानबूझकर देखने जाते हैं। तो अभी आप देखिए इसका रिकॉर्ड तोड़ महंग इसकी कमाई भी हो रही है और शाहरुख़_ख़ान को आप लोग अपनी स्क्रीन पर भी देख रहे हैं। ये आप देखिए इनका परिवार है और इनके बारे में अगर हम लोग बात करें तो शाहरुख़_ख़ान इनका पूरा नाम है। और आप देखेंगे कि 2 नवंबर 1965 में नई दिल्ली में भारत में इनका जन्म हुआ था। उनके पिता का नाम मीर ताज मोहम्मद खान है। उनके पिता पेशावर पाकिस्तान से थे और आपको मालूम है कि पाकिस्तान 1947 तक हमारा हिस्सा था, लेकिन 1947 में भारत से अलग होकर पाकिस्तान बन चुका था। ठीक है। और आप देखेंगे कि उनकी माता का नाम लतीफ़ फातिमा है और उनकी एक बहन बड़ी हुई है जिनका नाम शहनाज लाला रूख है। और आप देखेंगे शाहरुख ने एक बार ट्विटर पर जानकारी दे, देते हुए बताया था कि उनके पिता पठानी, माँ हैदराबादी हैं और शाहरुख़_ख़ान ने गौरी से शादी की है जो हिंदू पंजाबी परिवार से आती हैं। उनके 3 बच्चे आप लोगों को देखने को मिलेंगे, आर्यन, सुहाना, अबराम। और इसके अलावा उन्हें लोग प्यार से बॉलीवुड का बादशाह भी कहते हैं, किंग ऑफ बॉलीवुड भी कहते हैं, किंग ख़ान भी कहते हैं। अगर हम लोग इनकी शिक्षा की बात करें तो शाहरुख़_ख़ान की प्रारंभिक शिक्षा सेंट कोलंबस स्कूल दिल्ली से हुई है और उन्होंने स्नातक की पढ़ाई पूरी करने के लिए हंसराज कॉलेज ज्वाइन किया, लेकिन उनका ज़्यादातर समय दिल्ली के थिएटर एक्शन ग्रुप में बीतता था, जहां से उन्होंने थिएटर निदेशक बैरी जॉनसन के सानिध्य में अभिनय के गुर सीखे थे। इसके बाद उन्होंने जामिया मिलिया इस्लामिया से जनसंचार में स्नातकोत्तर की पढ़ाई शुरू की, लेकिन अपने अभिनय करियर को आगे बढ़ाने के लिए उन्होंने यह छोड़ दिया, क्योंकि आप सभी जानते हैं कई लोगों को राजनीति में जाने की दिलचस्पी होती है, एक्टिंग में जाने की दिलचस्पी होती है, क्रिकेट में जाने की दिलचस्पी होती है, तो बीच में ही वो पढ़ाई छोड़ देते हैं। क्या कर देते हैं, ड्रॉप कर देते हैं। फिर आप देखेंगे अगर इनकी मूवियों की बात करें तो आप देखिए उन्नीस सौ बानवे में दीवाना आई थी, डर आई थी, दिल वाले दुल्हनिया ले जाएंगे उन्नीस सौ पंचानवे में, करण अर्जुन, चाहत, ए दिल तो पागल है, प्रदेश, कोयला, कुछ कुछ होता है, बादशाह, मोहब्बतें, कभी खुशी कभी गम, देवदास, कल होए ना हो, वीर जहां और मैं हूं ना, स्वदेश, डॉन, कभी अलविदा ना कहना, ओम शांति ओम। और आप देखेंगे चक दे इंडिया, रन, रब ने बना दी जोड़ी, माय नाम इज खान और जब तक है जहां जान, Chennai express, happy new year या नई ईयर, दिलवाले, डियर जिंदगी, फैन, रईस, जब हैरी मैट सेजल, जीरो, धूम फोर और डॉन थ्री, सारे जहां से अच्छा, सारे जहां से अच्छा है और शाहरुख खान, करण जौहर, ऑपरेशन खो खोखरी, ये 2022 में ब्रह्मास्त्र आई थी, साइंटिस्ट साइंटिस्ट से जुड़ा जुड़ी हुई थी, विज्ञानी क्षेत्र से। और 2023 में आप देख रहे हैं कि पठान आई हुई है और 2023 में टाइगर थ्री आएगी, इसमें रॉ एजेंट के रूप में आप देखेंगे, इन्हें देखेंगे आप लोग। तो इस तरह से बहुत सारी मूवियों में इन्होंने काम किया हुआ है और अब जब फिल्मी एक्टर हैं तो काम तो करेंगे ही। इन्हें कई पुरस्कार भी मिले हुए हैं। फिल्म फेयर फिल्म फेयर पुरस्कार मिला है। उन्नीस सौ तिरानवे में उन्हें फिल्म दीवाना के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनय पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। उन्नीस सौ चौरानवे में उन्हें फिल्म बाजीगर के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। उन्नीस सौ पंचानवे में उन्हें फिल्म आलोचकों द्वारा फिल्म कभी हाँ कभी ना के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पुरस्कार और फिल्म अंजाम के लिए सर्वश्रेष्ठ खलनायक पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। उन्नीस सौ छियानवे में उन्हें फिल्म दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। उन्नीस सौ अंठानवे में उन्हें फिल्म दिल तो पागल है के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पुरस्कार के लिए सम्मानित किया गया था। उन्नीस सौ निन्यानवे में उन्हें फिल्म कुछ कुछ होता है के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। दो हज़ार दो में उन्हें विशेष पुरस्कार स्विस दूतावास ट्रॉफी से भी सम्मानित किया गया था। दो हज़ार तीन में उन्हें फिल्म देवदास के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता चुना गया था। दो हज़ार पाँच में उन्हें फिल्म स्वदेशी के लिए स्वदेश के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार मिला था। और दो हज़ार आठ में उन्हें फिल्म चक दे इंडिया के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। दो हज़ार ग्यारह में उन्हें film my name is Khan के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया और राजकीय पुरस्कार भी मिल चुके हैं। दो हज़ार पाँच में उन्हें भारत सरकार द्वारा पद्म श्री पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था।
और आप लोगों को एक और मालूम होना चाहिए, पद्मश्री ये आपको मालूम होगा कि दो उन्नीस सौ चौवन से शुरू हुआ था। 2013 में उन्हें दक्षिण कोरिया सरकार द्वारा सद्भावना राजदूत सम्मान से सम्मानित किया गया था। 2014 में उन्हें फ्रांसीसी सरकार द्वारा लीजियन डी ऑनर सम्मान से सम्मानित किया गया था। अन्य पुरस्कारों में 2017 में उन्हें एनडीटीवी इंडियन पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। 2011 में उन्हें यूनेस्को द्वारा पैरामाइड कॉन मरनी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। इसके अलावा भी बहुत सारे इन्हें पुरस्कार मिले हुए हैं। इनसे कुछ विवाद भी जुड़े हुए हैं और जिसके कारण इनकी आलोचना भी होती रहती है। 2008 में शाहरुख कैटरीना कैफ के जन्मदिन समारोह के दौरान सलमान खान से भिड़ने पर विवादों में रहे थे। 2012 में उन्होंने एक पार्टी में शिरीष कुंदर फराह खान के पति को थप्पड़ मार मारा, जिसके कारण वह विवादों में रहे थे। और 2012 में आईपीएल मैच के दौरान वानखेड़े स्टेडियम में मैदान पर जाने को लेकर शाहरुख खान की सुरक्षा कर्मियों के साथ बहस हुई थी और जिसके चलते एक स्थानीय कार्यकर्ता ने अदालत में शिकायत दर्ज करवाई थी कि शाहरुख ने आईपीएल मैच के सुरक, दौरान सुरक्षा कर्मियों के साथ शराब पीकर गाली गलौज की, जिसके बाद मुंबई क्रिकेट एसोसिएशन ने शाहरुख खान पर पांच साल का प्रतिबंध भी लगा दिया था। 2013 में शाहरुख खान तब विवादों में आए थे जब महाराष्ट्र के रेडियोलॉजिस्ट एसोसिएशन ने उन पर तीसरे बेटे अब्राम के जन्म के दौरान लिंग परीक्षण लिंग परीक्षण करवाने का आरोप लगाया था और जिसे भारत सरकार द्वारा प्रतिबंधित किया गया है। यानी कि लिंग परीक्षण आप लोग नहीं करवा सकते हैं कि बेटा है गर्भ में या बेटी है। हालांकि बीएमसी द्वारा उन्हें क्लीन चिट दे दी गई थी। 2012 में आप देखेंगे आईपीएल मैच के दौरान राजस्थान में सार्वजनिक रूप से धूम्रपान करने के लिए शाहरुख खान विवाद में रहे थे। तो एक शॉर्ट बायोग्राफी आप लोग कह सकते हैं शाहरुख खान की है। आप लोग इस सवाल बताइएगा आप लोग कि आखिर मूवियों का बायकॉट होता क्यों है, विरोध होता क्यों है? हमारे देश में एक फिल्म सेंसर बोर्ड है, क्या वो देखता नहीं है मूवियाँ जब रिलीज होने से पहले? या अगर नहीं देखता है उसे देखना चाहिए। अगर किसी की भावनाओं को ठेस पहुंच रहा है, कोई परेशानी हो रही है। बाकी अपनी राय आप लोग देने के लिए स्वतंत्र हैं, अच्छी बात है, देनी भी चाहिए, आपकी अपनी सोच होनी चाहिए, किसी दूसरे की सोच पर नहीं चलना चाहिए आप लोगों को। आपके पास भी दिमाग है, कान है, आंखें हैं, आप भी मुझे लगता है बेहतर निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि क्या सही है क्या गलत है। और किसी के बारे में बात करनी हो तो आप लोग उसका नाम नीचे लिख सकते हैं, उसके बारे में भी हम लोग बात कर लेंगे।